मज़ूर टेलिविजन सीरिल एक्टर हिना खान ने कांस में डेब्यू किया है जिहां चोड़े परदे की बहू याने की हिना खान इस बार कांस में पहुची है और हिना खान पहली ऐसी टीवी एक्टरस हैं जो कांस के रेट कॉर्पिट तक पहुची है उनकी इस अचीवमेंट की हर तरफ तारीफ की जा रही है वैसे अगर हिनाख खान अब तक के फोटोग्राफ को देखें तो वो confident नजर आ रही है लेकिन एक चीज़ जो साफ नजर आ रही है इन फोटोग्राफ में वो ये है कि हिनाख खान को कोई भी international media भाव नहीं दे रहा इस बात को अगर आप गोर से देंगे तो आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि हिनाख खान अलग थलग से नजर आ रही है international media उनकी तरफ ध्यान भी नहीं दे रहा है इन तस्वीरों को देखकर ये बाद साफ हो जाती है कि हिनाख खान अपने किसी दोस्त से अपनी फोटो किलिक करवा रही है जबकि international media के camera कहीं और देख रहे हैं उनका focus कहीं और है not even a single camera कोई भी एक camera ऐसा नहीं है वहाँ जिसका focus हिनाख खान पर नज़रा रहा हो कांस में तो हिनाख खान पहुँच गई है लेकिन ये भी एक हकीकत है कि कांस के जो international media है वो हिनाख खान को नहीं जानता इतना जारा वाखिव नहीं है हलांकि जो बड़े stars कांस में पहुँचने वाले हैं उने international media अच्छे तरह से जानता है और शायद उनी का इंतिजार ये पत्रकार आपको करते हुए दिखाई दे रहे हैं वहीं हिनाख खान ने जो dress पहनी है उसको लेकर भी उनको ट्रॉल किया गया है लेकिन ये एक achievement हिनाख खान के लिए इस बात में कोई दोराय नहीं है हिनाख खान आप जासके जानते ही हैं कि बिग बॉस 12 में आ चुकी है और उसे पहले बिग बॉस 12 में अपना अच्छा performance दे चुकी है बारहाल जो भी हो हिनाख खान का ये performance बहुत ही काविल तारीफ है आपकी हिनाख खान के cons में पहुशने पर क्या राय है हमें comment box में जरूर बताएं देश और दुनियों की तमाम ख़वरों जूड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले ताकि आप तक पहुशता रहे हमारा हर लेटरस अपडेट